Do you come in sir? Yes, come in. आपने बुलाया था sir? ये लेटर है, मैं चाहता हूँ आप इसकी फोटोगाफ की बनाके हमारे हर स्टूडन की पैरेंट्स के पास ये पहुचा दे. ओकी sir. तैंक्यू. और प्रशान सर को बुला दीजे. जी sir. प्रशान सर को बुला दीजे. भविशे के बड़े बड़े singers भी हैं, जिनकी नजर में chemistry के कम अंकों का कोई मत्व नहीं. इन बच्चों में भविशे के athletics भी हैं, जिनकी नजर में उनके माक से ज़ादा उनकी fitness ज़रूरी है. लियाजा, अगर आपका बच्चा ज़ादा नंबर लाता है, तो बहुत अच्छी बात है. लेकिन अगर वह ज़ादा नंबर नहीं ला सकता है, तो आप बच्चे से उसका आत्मविश्वास और उसका स्वाविमान ना चीने. अगर वह अच्छा नंबर नहीं ला सके, तो आप उन्हें होसला दिजिए, कि कोई बात नहीं बच्चे, ये एक छोटा सा इंतियान ही तो है, वह तो जिन्दगी में इससे भी कुछ बढ़ा करने के लिए बनाए गए हैं. अगर वह कम माक्स लाते हैं, तो आप उन्हें बता दें, कि आप फिर भी उन्हें प्यार करते हैं, और आप उन्हें उनके कम अंकों की वज़र से जज नहीं करेंगे. इश्वर के लिए आप ऐसा ही कीजिए, और जब आप ऐसा करेंगे, फिर देखिएगा, आपका बच्चा दुनिया भी जीत लेगा. एक इम्तिहान और कम नंबर आपके बच्चे से इसके सपने और इसका टैलेंट नहीं चीन सकते. और हाँ, प्लीज, ऐसा मत सोचेगा, कि इस दुनिया में सिर्फ डॉक्टर्स और इंजिनेर्स ही खुश रहते हैं. अपने बच्चों को एक अच्छा इंसान बनाने की शिक्षा रिजिए, केवल अच्छे मार्क सी आपके बच्चों का बविश्य नहीं है. धन्यवाद आपका प्रिंसिपल